सभी को TEAM IAS यूट्यूब चैनल की तरफ से नमस्कार। bpsc ने 69th prelims का result घोषित कर दिया है और इस बार जो प्रीलिम्स result जो घोषित किया गया है तो चार अलग-अलग result आए हैं। एक आ, जो सिविल सर्विस एग्ज़ाम है जिसमें कोई टेक्निकल डिग्री की ज़रूरत नहीं थी, दूसरा है सीडीपीओ का, तीसरा है फिनांस सर्विस का और चौथा है डीवाईएसपी का, जो कि ये result आया है। देखिए, ये जो result आया है ये बहुत ही हाई कटऑफ वाला है। इतना कोई भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कटऑफ इतना हाई जाएगा। You understand कि in this exam there was one third negative marking and yet you find that the cut off is very very high and therefore यह बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड कहा जाएगा। सिविल सर्विस एग्जाम जो कि सबके लिए ओपन था, इसमें कोई भी टेक्निकल डिग्री की ज़रूरत नहीं थी, तो कुल चार हज़ार सैंतीस सफल कैंडिडेट्स हैं इसमें, तो 4037 candidates have been declared successful. और इसमें देखिए इसका जो कटऑफ गया है इतना ज़बरदस्त, इतना हाई गया है कि यह beyond expectation है। Question was very tough and yet you find, आप देखिए कि अनरिजर्व कैटेगरी जो मेल है इसमें कटऑफ 91.67 है, यह बहुत ही हाई कटऑफ है, very very high cut off, nobody could have expected the cut off to have have gone so high. और अनरिजर्व्ड फीमेल में भी आप देखिए कि कटऑफ जो है 84 है, यह भी बहुत हाई है। हर कैटेगरी में आप देखिए तो कटऑफ जो है आप देख सकते हैं कि beyond expectation है, बहुत ज़्यादा कटऑफ है, इसके बारे में कोई भी अनुमान नहीं लगाए थे। तो you can say that जो एग्ज़ाम था उसके क्वेश्चंस बहुत टफ थे, yet you find that the cut off is very very high and very very unexpected. उसके बाद देखिए जो अगला जो result आया है वह आया है जो फिनांस सर्विस है उससे जुड़ा हुआ जो पोस्ट था उसके लिए आया है, उसमें 1120 सफल कैंडिडेट्स रहे हैं। और इस एग्ज़ाम का भी आप देखिए कि कटऑफ जो है आप कह सकते हो कि उतना हाई नहीं है, इसमें 85.67 कटऑफ गया है फॉर अनरिजर्व्ड मेल, और अनरिजर्व्ड फीमेल में भी देखिए तो 80 कटऑफ है। उसी तरह से हर कैटेगरी में आप कह सकते हैं कि इसका कटऑफ जो है बहुत ही रीजनेबल है। रीज़न यह है कि इसमें जो है जो कैंडिडेट्स थे वो लेस इन नंबर थे और यही कारण है कि इसका जो कटऑफ है उतना इसमें कंपटीशन नहीं था, इसीलिए कटऑफ इसका थोड़ा लो रहा है। फिर आप देखिए जो सीडीपीओ का जो पद है इसके लिए फिर से आप देखिए कि 109 कैंडिडेट्स को सफल घोषित किया गया है और इसका कटऑफ फिर से आप देखिए कि बहुत ही हाई है, very unexpected and despite having negative marking 102.67 for unreserved male और अनरिजर्व्ड फीमेल का भी देखिए तो 99.33, that is very high, on the higher side आप कह सकते हैं। And the last result that is ऑफ DYSP का जो result आया है इसमें 33 कैंडिडेट सफल हुए हैं और इसमें भी देखिए कि cut off is very very high, very unexpected, 102.67। आप समझ सकते हो अनरिजर्व मेल में और अनरिजर्व फीमेल में भी 91.67, this is a very high cut off. एक चीज़ समझने वाली बात है कि यह जो result आया है यह दिखा रहा है कि अब जो bpsc का प्रीलिम्स एग्जाम होता है अब न्यू लेवल आ गया है कंपटीशन का। जो कंपटीशन है, पुराना जो लेवल था कंपटीशन का वह नहीं है, अब न्यू लेवल ऑफ कंपटीशन है। और आप कह सकते हो कि न्यू स्टूडेंट्स भी आए हैं जिनके कारण से कटऑफ बढ़ा है। जब स्टूडेंट जो है वे न्यू आए हैं और जो डेमोग्राफी आप कह सकते हो कि वो जो है अब चेंज हो रहा है स्टूडेंट्स का, इसीलिए आप देख रहे हो कि कटऑफ जो है बहुत हाई है। और जो सफल हुए हैं उनको, अ, TEAM IAS यूट्यूब चैनल की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। जो असफल नहीं हुए हैं उनको ज़रूरत है कि 70th bpsc prelims में अपनी strategy में थोड़ा सा परिवर्तन लाइएगा, तभी 70th bpsc prelims में आप लोगों को सफलता मिलेगी। और उसके लिए ज़रूरी है कि अच्छे से आपको प्रयास करना होगा, क्योंकि 69 bpsc prelims जो है एक बहुत बड़ा इंडिकेटर है कि किस तरह से जो है न्यू लेवल ऑफ कंपटीशन है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, press the bell icon, please also like and comment. We shall meet shortly, until then goodbye.